नमस्कार दोस्तों, मैं Rakesh Ranjan वोकेबलरी के इस सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। ये जो वोकेबलरी है ये सी एच एस एल के पेपर 17/3/2020 के shift 2 के पेपर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन से जो भी वर्ड आए हुए उसी से रिलेटेड वर्डों का करवाया गया है। इसमें पिछला वीडियो को आ, बहुत सारे लोगों ने देखा, शेयर किया, बहुत अच्छा लगा, बहुत सारा अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखे आप लोग। देखें, फ़ायदा होगा आपको, जितना से जितना हो सके वीडियो से खुद फ़ायदा ले और अपने दोस्तों को भी बताएं ताकि मैं मोटिवेटेड रहूं और आपके लिए ऐसे ही एक्साइटिंग वीडियो बनाता रहूं। कई लोगों का ये भी क्वेरी था कि भैया एक साथ ऐसे वर्ड करवाते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मेरा कहना है कि कंफ्यूज तो होना है ही, या तो यहाँ कंफ्यूज होइए, नहीं तो एग्ज़ाम में कंफ्यूज होइए, तो चॉइस आपकी, यहाँ पे कंफ्यूज होना चाहते हैं या एग्ज़ाम में। अभी यहाँ कंफ्यू जो भी रिलेटेड वर्ड से कंफ्यूजन होगा उसे आप दूर कर सकते हैं, बट एग्ज़ाम में कोई चांस नहीं रहेगा आपको। वहाँ पे होता है जैसे ही याद आएगा अच्छा एक्सप्लोर, तो एक्सप्लोर होता है एक वर्ड, इम्प्लोर होता है, वहीं पे कंफ्यूज कर जाएगा, अच्छा एक्सप्लोर मतलब क्या था, इम्प्लोर मतलब क्या था। तो जो भी चीज़ें हैं एग्ज़ाम से पहले दूर कर लीजिए ताकि वो चीज़ें एग्ज़ाम में आपको ना करनी पड़े, ठीक है। और वर्ड का है क्या, वर्ड जब बनाते हैं ना तो आपको आया लगाएं सही है, नहीं तो वर्ड में जहाँ दिमाग लगाना स्टार्ट किए वो आपको गलत होने वाला है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के, देखते हैं कौन कौन कैसे कैसे वर्ड है। आज चर्चा करेंगे मेडल, मेडल, मेटल, मेंटल और मेंटल की, ठीक है। एक तो कंफ्यूजिंग पेयर ये है, तो सबसे पहले इसी वाले में हम देखते हैं पहला वर्ड मेडल को, M E double D L E, और मेडल का मतलब होता है to take too much interest in somebody's private affair और टू इंटरफेयर, यानी किसी के निजी मामलों में हस्तक्षेप करना, वो कहलाता है मेडल। और ऐसे करने वाले व्यक्ति को क्या बोलते हैं, मेडलसम, ठीक है। ऐसे करने वाले व्यक्ति को क्या बोलेंगे हम, मेडलसम। साइनो देखेंगे तो होगा interfere, butt in, B U double T I N, butt in, और क्या, इंट्रूड, इंटरवीन, इंटरलोप और प्राई, ठीक है, पी आर वाई। सबका मतलब क्या है, किसी के अन्य के निजी मामले में हस्तक्षेप करना, ये है मेडल। अब देखिए इंटरलोप देखते हैं ना आप, इंटरलोप, तो इंटरलोप जैसा ही एक वर्ड होता है इंटरपोलेट, और इंटरपोलेट का मतलब क्या होता है, to make a remark that interrupts a conversation, यानी कि ऐसा रिमार्क लगाना, ऐसा कमेंट करना जिससे कोई कन्वर्सेशन या कोई बातचीत प्रभावित हो, बीच में रुक जाए, तो उसको बोलते हैं इंटरपोलेट। साइनो देखेंगे इसका क्या होगा, इंटरपोज होगा, इंटरवीन होगा, इंटरजेक्ट होगा, ब्रेक इन होगा, बट इन होगा। इसका भी कहीं ना कहीं मतलब होता है हस्तक्षेप करना, लेकिन क्या कन्वर्सेशन में हस्तक्षेप करना, ये नहीं है कि किसी की निजी निजी ज़िंदगी में हस्तक्षेप करना, ठीक है। तो समझ गए होंगे। इंटरपोलेट का साइनो क्या क्या देखे आप, इंटरपोज देखे, इंटरवीन देखे, इंटरजेक्ट देखे, ब्रेक इन देखे और बट इन देखे। जबकि इंटरलोप आपका किसका साइन हो, मेडल का। इंटरलोप साइन होगा किसका, मेडल का, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला वर्ड देखते हैं थर्ड में, मेडल सामान्य सा शब्द है, नाउन है, क्या मतलब होता है, a small metal disc, a small metal disc with birds और picture on it given as a reward for a brave action for winning a competition और to remember a special event. यानी कि किसी खास समारोह पे या युद्ध जीतने या कोई प्रतियोगिता जीतने पे जो सम्मान के तौर पे जो तमगा दिया जाता है, मेडल दिया जाता है, पदक दिया जाता है, उसी को तो मेडल बोलते हैं, एम ई डी ए एल, ठीक है। साइनो क्या होगा, बैज और लॉरेल, ठीक है, बैज और लॉरेल, मेडल पदक हिंदी होता है इसका। चलिए इसके बाद देखते हैं metal, M E double T L E. देखिए यहाँ पे एक और वर्ड तो छूट ही गया जी, मेटल धातु वाला, M E T A L, metal धातु, ठीक है। अभी हम देखते हैं M E double T L E, M E double T L E, इसका मतलब होगा a person's ability to cope well with difficulty, spirit and resilience. यानी कि किसी व्यक्ति की क्षमता, साहस, किसी सिचुएशन से, किसी कठिन परिस्थिति से आ, जूझने की, लड़ने की, वेलर हो जाएगा इसका साइन होगा। यानी किसी कठिन परिस्थिति से जूझने की जो क्षमता होती है उसको क्या बोलते हैं, मेटल बोलते हैं। साइनो देखिए क्या है, फोर्टिट्यूड है, कैरेज है, वेलर है, डेयरिंग है, नर्व है, गैलेंट्री है, कैलिब्रे है, गट्स है। मतलब क्या हो गया, साहस। तो ये मेटल का मतलब हो गया a person ability to cope well with difficulties, समझ गए होंगे आप, ठीक है। और एक मेटल तो वो धातु वाला है तो उसको भी नोट कर लेंगे, इसी में ऐड कर लेंगे। चलिए अगला मेटल के बाद देखते हैं mantle, M A N T L E. Mantle तो एक होता है भूपर पट्टी, क्रस्ट वाला पार्ट जो है वो आप समझ रहे होंगे, पृथ्वी जूलॉजिकल वर्ड है, जूलॉजिकल टर्म है, तो वो तो समझ गए। दूसरा जो कि इसमें मीनिंग आपको लिखा गया, फर्स्ट वाला मीनिंग होता है क्या, the responsibility of an important position और जॉब, यानी किसी महत्वपूर्ण <clears throat> काम का दायित्व, उसको क्या बोलते हैं हम, मेंटल बोलते हैं। साइनो क्या होता है, रोल होता है, ओनस होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। तो ये मेंटल अच्छा वर्ड है, ध्यान रखेंगे। अगला वर्ड है mental, M E N T A L, और मेंटल तो ये रिलेटेड, रिलेटिंग टू ब्रेन, दिमाग से संबंधित, मानसिक। और दूसरा मेंटल उसको बोलते हैं connected with the illness of माइंड, यानी कि मानसिक रोग से ग्रसित व्यक्ति को भी क्या बोलते हैं? मेंटल बोलते हैं। पहला तो अर्थ हो गया कि रिलेटिंग विथ माइंड, यानी कि मस्तिष्क से, दिमाग से, ब्रेन से जो जुड़ा हो उसको मानसिक। या दूसरा होता है मेंटल इलनेस को, आ, ये भी बोलते हैं, दिमागी तौर पे जो बीमार होता है उसको भी क्या बोलते हैं? मेंटल बोलते हैं। तो एक बार फिर से हम देख लेते हैं कौन कौन वर्ड थे। पहला तो मेडल था, मेडल मतलब था हस्तक्षेप करना, और दूसरा medal M E D A L यानी इसका मतलब था पदक, और M E double T L E mettle, mettle का मतलब था साहस, जिसमें साइनोम देखे फोर्टिट्यूड, वैलर देखें, करेज देखें, ठीक है। उसके बाद देखें mantle, M A N T L E, तो ये मेंटल का हम देखें क्या दो अर्थ देखें, पहला तो वो परपट्टी वाला था, और एक मेंटल का मतलब होता है दायित्व, ओनस, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। और मेंटल जो ये था इसका तो दो अर्थ इसका भी देखें, एक तो मानसिक या मानसिक रोग से ग्रसित, ठीक है। और इसी में एक और वर्ड हम जोड़ लिए थे metal, M E T A L, जो कि सभी को पता है, मेटल मतलब क्या होता है? धातु होता है। चलिए अगला देखते हैं आगे में सेवन्थ में, सेवन में ईडीएम दिया हुआ था pull up one socks. Pull up one socks का मतलब था to make a sincere attempt to improve, यानी सुधार करने के लिए ईमानदारी के साथ प्रयास करना, वो क्या कहलाता है क्या? पुल अप वन सॉक्स, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं कंफ्यूजिंग पेयर हैं आपके, पाइटी है, डीटी है और गैटी है। पाइटी, डीटी और गैटी। देखिए पाइटी का मतलब होता है a way of behaving that show a deep respect for God and religion, यानी कि इस तरह से व्यवहार करना ताकि ये हो कि आप क्या हैं, धर्म के प्रति, भगवान के प्रति क्या है, रिस्पेक्ट कर रहे हैं। इस तरह, इस इस तरह से व्यवहार करना कि वो शो करता है कि आप भगवान और धर्म की आदर करते हैं, तो वो क्या हो गया? पायटी। जो वर्ड है पायस से बना हुआ है पाइटी, यानी अर्थ होगा पवित्रता या धर्म प्रणयता, पवित्रता या धर्म प्रणयता, ठीक है। तो ये पाइटी हो गया। दूसरा बात डीटी, डीटी का मतलब होता है गॉड और गॉडेस, भगवान देवी देवता को भी क्या बोलते हैं हम? डीटी बोलते हैं। उसके बाद है गैटी। गैटी का मतलब होता है the state of being cheerful and full of fun, यानी उल्लासपूर्ण, खुश, तो उसको बोलते हैं गैटी। साइनो क्या होगा? चीयरफुलनेस, मेरीमेंट और ग्ली, ठीक है। कोई पार्टी में गया है, कहा था कि जैती तक गैटी रहती ना, कहने का मतलब कि तुम भी चलते तो क्या होते, खुश होते। तो ये गैटी वर्ड है सामान्य सा, तो समझ गए होंगे आप। पाइटी का मतलब क्या हो जाएगा? पाइटी का मतलब होगा पवित्रता, और डीटी का मतलब क्या हो गया? भगवान, और गैटी का मतलब क्या हो गया? उल्लास, खुश, ठीक है। चलिए अगला वर्ड देखते हैं ग्यारह में नोटेरिटी। नोटेरिटी का मतलब होता है नोट फॉर बैड डीड्स, यानी बुरे कामों के लिए जो फेमस हो, इनफेमस, इसको क्या बोलेंगे हम? इनफेमस। बुरे कामों के लिए जो प्रसिद्ध हो उसको क्या बोलेंगे हम? नोटोरिटी बोलेंगे। और व्यक्ति क्या होगा? नोटोरियस होगा, ठीक है। अगला बारह में देखते हैं एग्रेसिव। ये पहले वर्ड भी किए हैं आप। एग्रेसिव का मतलब होता है रेडी और लाइकली टू फाइट और आर्ग्यू, यानी कि लड़ने पे या बहस करने पे आमादा उतारू को क्या बोलेंगे हम? एग्रेसिव बोलेंगे। साइनो क्या क्या होगा? होस्टाइल होगा, बेलीग्रेंट होगा, बेलिकोज होगा, एंटागोनिस्टिक होगा, ट्रूकुलेंट होगा, पग्नेसियस होगा। ये वर्ड है ट्रूकुलेंट को हमेशा ध्यान रखेंगे, अच्छा वर्ड है, ठीक है।
चलिए अगला वर्ड देखते हैं थर्टीन में कंटेम्पचुअस। कंटेम्पचुअस का मतलब होता है behaviour showing contempt, behaviour showing contempt यानी कि वो जो घृणा शो करता हो, तिरस्कारपूर्ण शो करता हो, ठीक है। साइनो क्या क्या हो जाएंगे? डिसडेनफुल होगा, स्कॉर्नफुल होगा, डिसरिस्पेक्टफुल होगा, इंसल्टिंग होगा, इंसोलेंट होगा, तिरस्कारपूर्ण। अब जैसे हम इंसोलेंट देखते हैं, ये यहाँ पे आपका वर्ड देखिए इंसोलेंट कंफ्यूजिंग पेयर में आएगा, इंसोलेंट, इंसोलवेंट और इंडोलेंट। कौन कौन? इंसोलेंट, इंसोलवेंट और इंडोलेंट। नीचे वाला में वर्ड है, इसमें ऐड कर लीजिए इंसोलेंट का। तो इंसोलेंट का तो आप देखें क्या है, तिरस्कारपूर्ण वाला, वो जो रिस्पेक्ट ना करता हो, तो इंसोलेंट वो उदंड वाला में भी आप अर्थ देखे होंगे इसका। तो चलिए हम इंसोलेंट तो समझ गए, आप देखते हैं इंसोलवेंट। इंसोलवेंट का मतलब होता है not having enough money to pay what you owe, यानी कि जो चीज़ आप उधार लेते हैं उसको चुकता करने का शक्ति ना होना, दिवालियापन को क्या बोलते हैं हम? इंसोलवेंट बोलते हैं। साइनो क्या होगा? बैंकरप्ट होगा, समझ गए। और इंडोलेंट, इंडोलेंट का मतलब होगा शोइंग नो रियल इंटरेस्ट और एफर्ट, यानी कि वो जो ना तो किसी चीज़ में रुचि दिखा रहा हो या ना काम करने का ललक दिखा रहा हो, तो उसको क्या बोलेंगे हम? इंडोलेंट बोलेंगे। साइनो क्या होगा? एपैथेटिक होगा, लिस्टलेस होगा, स्लोथफुल होगा, आइडल होगा, लेजी होगा, लेथार्जिक होगा, क्विसेंट होगा, टॉर्पिड होगा, लैंगुरस होगा। ये जो क्विसेंट है इसको ध्यान रखेंगे, अच्छा वर्ड है, यानी सुस्ती या आक्रमण्यता, तो ये इंडोलेंट हो गया। फिर से क्या कौन कौन का वर्ड देखें, सबसे पहले तो देखें हम इंसोलेंट। इंसोलेंट क्या था? उदंड था। इंसोलेंट क्या था? उदंड था, जो किसी का रिस्पेक्ट ना करता। उसके बाद हम देखें क्या? इंसोलवेंट, और इंसोलवेंट मतलब क्या हो गया? बैंकरप्ट, दिवालिया। उसके बाद हम देखें इंडोलेंट, और इंडोलेंट मतलब क्या हो गया? आलसी, सुस्ती, आक्रमण्यता, ठीक है, समझ गए। और इंडोलेंट वाले में एक वर्ड, अच्छा वर्ड बताएं आपको, कौन सा? क्विसेंट। चलिए ये पहले भी हम कर चुके हैं, लेकिन फिर से एक बार देख लेते हैं। कंडोन, कंसोल और कंडोल, जल्दी से देख लेते हैं। कंडोन मतलब क्या होता है? किसी की गलतियों को अनदेखा कर देना, माफ कर देना, ये कहलाता है कंडोन। उसके बाद था कंसोल। कंसोल का मतलब क्या था? कोई व्यक्ति सैड हो, डिसअपॉइंटेड हो, तो उसको धैर्य बंधाना, दिलासा देना, संतावना देना क्या होता है? कंसोल होता है, ठीक है। और कंडोल होता है किसी से सहानुभूति दर्शाना, क्यों? क्योंकि उसका कोई निजी व्यक्ति क्या हो गया? देहांत हो गया। निजी व्यक्ति का क्या हो गया? देहांत हो गया, तो वो आपका होगा कंडोल। तो कंडोन, कंसोल और कंडोल आप समझ गए होंगे। चलिए इसके बाद देखते हैं कैनल। ये वर्ड आपको आया था सेट वाले में। कैनल, कैनल का मतलब होता है, दो अर्थ हैं। पहला है deep cut that is made through land so that boats और ship can travel along it और so that water can flow to an area where it is needed.
अर्थ क्या होता है? हिंदी अर्थ नहर होता है, जैसे पनामा नहर, पनामा कैनल, स्वेज कैनल, ठीक है। साइनो क्या होगा? चैनल होगा, वाटर वे होगा या पैसेज होगा। हिंदी में लिखा अर्थ सिंचाई या यातायात के लिए बनाई गई नहर, सिंचाई या यातायात के लिए बनाई गई नहर को क्या बोलते हैं? कैनल बोलते हैं। दूसरा कैनल का अर्थ होता है one of the tube in the body through which food, air E T C pass, यानी कि शरीर के अंतर्गत आ, वो पतली सी नली जिससे भोजन या आ, श्वास या रक्त का प्रवाह होता है, उसको भी क्या बोलते हैं? कैनल, उसको भी बोलते हैं। साइनो देखिए इसका क्या होगा? डक्ट होगा, यहाँ पे डस्ट नहीं होगा, डी यू सी टी होगा, D U C T, duct, tube या विजल, ठीक है, डक्ट, ट्यूब या विजल। चलिए अब देखते हैं कैनल देख लिए तो अब हम देखते हैं बैनल। बैनल का मतलब होता है नोट ओरिजिनली और इंटरेस्टिंग, यानी वो जो इंटरेस्टिंग ना हो, जो इंटरेस्टिंग ना हो, जिसमें रुचि ना आए, जो क्या हो ओरिजिनल ना हो, तो उसको क्या बोलते हैं? बैनल, घिसा पीटा। अर्थ समझ सकते हैं क्या? घिसा पीटा। साइनो देखिए क्या क्या आपका ट्राइट है, हैकनीड है, क्लिज्ड है, प्लेनिट्यूड है, वैपिड है, कॉमन प्लेस है। वैपिड को ध्यान रखेंगे, अच्छा वर्ड है। हिंदी अर्थ क्या होता है? अत्यंत साधारण या तुच्छ, या जोड़ सकते हैं घिसा पीटा। चलिए अब हम देखते हैं ट्राइट। तो ट्राइट जैसा एक वर्ड आप पहले भी देख चुके हैं, tryst, T R Y S T. तो हम इसकी चर्चा करेंगे। पहला देखते हैं tryst, T R Y S T. Tryst का मतलब होता है a meeting between two people who are having a romantic relationship, specially a secret one, यानी दो लोगों के बीच में मिलना, उसको क्या बोलते हैं हम? ट्राइस्ट बोलते हैं। साइनो क्या होगा? रेंडेजेबस होगा और डेट होगा, समझ गए होंगे। और ट्राइट का क्या मतलब था? ट्राइट का तो वो था क्लिज्ड, घिसा पीटा। इसके बाद देखते हैं कमोपांस। देखिए एक कॉमन प्लेस देखे थे ना, तो कॉमन प्लेस मतलब क्या हो गया? कॉमन प्लेस मतलब वो आ, जो घिसा पीटा हो। कॉमन प्लेस को क्या बोलते हैं हम? घिसा पीटा बोलते हैं। ऐसा ना कि वो स्थान से समझना स्टार्ट कर दीजिएगा। कॉमन प्लेस का मतलब होता है घिसा पीटा। अब देखते हैं कम उपांश। कम उपांश का मतलब होता है पनिशमेंट और फेट that someone deserve, यानी किसी चीज के लिए जो व्यक्ति डिजर्व करता हो, या तो अच्छा या बुरा, उसको क्या बोलते हैं हम? कम उपांश बोलते हैं। साइनो क्या होगा? रेट्रीब्यूशन होगा, रिकम्पेंस होगा, रेट्रीब्यूशन होगा और रिकम्पेंस होगा। चलिए इसके बाद देखते हैं एसल। एसल का मतलब होता है long narrow space between row of seat in aircraft, cinema और चर्च, यानी कि या तो सिनेमा या तो चर्च या तो एयरक्राफ्ट के दो सीट के बीच में जो गलियारा होता है उसको क्या बोलते हैं? एसल बोलते हैं। साइनो क्या होगा? वॉकवे होगा, कॉरिडोर होगा, लेन होगा, पैसेज होगा। अर्थ क्या है? गलियारा। पैसेज के लिए गलियारा, गली के लिए और भी वर्ड आते हैं, उसी से रिलेटेड आगे वर्ड हम देखेंगे और उसके कंफ्यूजिंग पेयर को हम पहले देख लेते हैं। कौन है? एली है, एले है, एली, अल, अल, ठीक है, ये पांच वर्ड का पेयर है, कंफ्यूजिंग पेयर है। देखते हैं सबसे पहला alley, A double L E Y, इसका मतलब होता है नैरो पैसेज बिटवीन बिल्डिंग्स, यानी कि इमारतों के बीच का जो रास्ता होता है उसको क्या बोलते हैं हम? एली बोलते हैं।
ठीक है। और इसी जैसा एक वर्ड है बॉलीवार्ड, वो भी रास्ते के लिए यूज होता है, ये भी कंफ्यूज करता है कि आ, क्या होता है, तो उसको यहीं पे हम कर लिए हैं। क्या है, a wide street in town और city typically one line with tree, यानी ऐसा रास्ता, चौड़ा रास्ता जिसके दोनों तरफ क्या हो, पेड़ लगे हुए, तो उसको क्या बोलते हैं, बॉलीवार्ड बोलते हैं, ठीक है। और इसी का साइन होता है एवेन्यू, ये साइन होता है बॉलीवार्ड का। ये भी रास्ता है लेकिन क्या है, इसके दोनों तरफ क्या होने चाहिए, पेड़ होने चाहिए। चलिए इसके बाद है L A, A double L A Y, ये तो एलिविएट का शॉर्ट फॉर्म है और एल ए का मतलब हो गया डर या चिंता को कम करना। साइन हो क्या, एसुएज, एलिविएट, रिलीव या सूथ, समझ गए। इसके बाद है ally, A double L Y, ally, ally का मतलब होता है एसोसिएट, सहयोगी, और कोर्ट, फेलो, चम, ठीक है। अर्थ समझ गए क्या होगा, अली। अभी दो और वर्ड हैं तो उनको पहले हम देख लेते हैं, अल और अल को। अल मतलब ए I L, ये अल का मतलब होता है टू बी सिक और अनवेल, बीमार होना, तो ये अल है। और ए एल ई, ये अल का मतलब होता है a type of beer, a type of beer, B E A R, a type of beer को बोलते हैं अल, ए एल ई, ठीक है। तो हम ये आ, देख लिए कौन कौन, alley, A double L E Y, alley का मतलब गलियारा हो गया, A double L A Y, alley का मतलब हो गया कम करना, एसुएज वाला, और ए डबल एल वाई इसका मतलब हो गया सहयोगी, चम, फेलो, और ए I L, अल का मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया बीमार, और ए एल ई, ये अल का मतलब हो गया पेय पदार्थ, ठीक है। चलिए अब हम देख लेते हैं इसमें ए डबल एल वाई में एक वर्ड आया आपको fellow, A double L Y वाले में एक वर्ड आया फेलो, और फेलो का कंफ्यूजिंग पेयर आपका बनता है फॉलो, फेलो और फैलो, फॉलो, फेलो और फैलो। तो पहले हम देखते हैं ट्वेंटी एट में फैलो, फैलो का मतलब होता है यूज्ड अबाउट लैंड। आप तो पहले देख लिए ना फेलो, फेलो का मतलब क्या हो गया, सहयोगी हो गया, फेलो का मतलब क्या हुआ, सहयोगी। तो चर्चा अब हम करेंगे किसका, फैलो का करेंगे। और फैलो का मतलब होता है ये यूज होता है जमीन के लिए, जमीन के किसी टुकड़े के लिए यूज होता है। क्यों, not used, not used for growing plant specially so that the quality of the land will improve. ऐसा माना जाता है कि जब कुछ दिनों तक किसी खेत पे खेती नहीं होता, किसी भूमि पे खेती नहीं होता, तो उसकी उर्वरता क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो उसके लिए छोड़ देना, परती जमीन को छोड़ देना क्या कहलाता है, फैलो कहलाता है। और फॉलो, फॉलो का तो आपको पता है क्या होता है, अनुसरण करना होता है। फॉलो मतलब अनुसरण करना होता है। तो फॉलो, फेलो और फैलो आप समझ गए होंगे। चलिए अगला देखते हैं थर्टी वन में, थर्टी वन में वर्ड है shaft, S H A F T, दो अर्थ है। पहला तो है a pole or rod that forms the handle of a tool or weapon, यानी कि वो rod, R O D, road नहीं होगा, R O D, the pole और रोड, यानी कि जी हथौड़े का जो आ, डंटा होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको साफ्ट बोलते हैं। एक तो अर्थ ये हुआ, और दूसरा अर्थ होता है अ लॉन्ग आइदर वर्टिकल और स्लोपिंग पैसेज थ्रू अ बिल्डिंग और थ्रू द ग्राउंड।
खा, खान, खान का जो रास्ता होता है या कुआँ, उसको भी आप क्या बोल सकते हैं, साफ बोल, साफ्ट बोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद थर्टी टू में था लोबी। लोबी के दो अर्थ हैं। पहला तो है किसी घर से लगा हुआ बाहर वाला जो एरिया होता है, जो बैठने वाला, बैठक वाला, बैठका बोलते हैं जिसको, तो वो क्या कहलाता है, लोबी कहलाता है। द, लेकिन ध्यान रखना ये क्या है, लार्ज है। The room into which the main entrance door open in a hotel और अदर लार्ज बिल्डिंग, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, लोबी बोलेंगे। और इसी से मिलते जुलते बट पहले आप देख चुके थे कौन सा, वेस्टिबुल, फोयर और एंटे रूम। लेकिन ध्यान रखना एंटे रूम क्या होता है, छोटा होता है। एंट रूम क्या होता है, छोटा होता है, जबकि लॉबी क्या है, बहुत बड़ा, ठीक है। और दूसरा अर्थ क्या होता है, to try to persuade a politician, the government और official group that a particular thing should और शुड नॉट हैपन, यानी कि सरकार से, सरकार से या राजनेताओं से या ऑफिशियल ग्रुप से ये आग्रह करना, उनको मनाना कि कुछ चीज़ें ना हो या कुछ चीज़ें हो, इसके लिए क्या करना, उन्हें मनाना क्या कहलाता है, लॉबी कहलाता है, ठीक है। साइनो क्या क्या होंगे, कैंपेन होंगे, प्रेशर होंगे, ग्रुप होंगे। जैसे अभी बैंकों का क्या है, प्रस्तावित निजीकरण है, तो उसका जो कर रहे हैं लोग विरोध कर रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, लॉबी कर रहे हैं, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए अगला थर्टी थ्री में था सर्ज। सर्ज का मतलब होता है सडन एंड ग्रेट इंक्रीज, तेजी से बढ़ोतरी। पेट्रोल के दामों में क्या हुआ, सर्ज हुआ, तो समझ गए होंगे। और दूसरा होता है सडन स्ट्रॉन्ग फीलिंग, अचानक से किसी चीज़ के बारे में अत्यधिक भावना आना, वो क्या कहलाता है, सर्ज कहलाता है, ठीक है। इसको थर्टी फोर में था हाइजीनिक। हाइजीनिक का अर्थ होता है clean without the bacteria that cause disease, यानी कि जीवाणु रहित, उसको क्या बोलेंगे, हाइजीनिक बोलेंगे। स्वस्थ, साफ, तो वो हाइजीनिक। साइनो क्या है, सैनिटरी है, क्लीन है, जर्म फ्री है, डिसइनफेक्टेड है और स्टेरिलाइज्ड है, समझ गए। चलिए अगला वर्ड है cove, C O V E, cove. एक तो बैट केव होता है, सी ए वी ई, और केव का मतलब क्या होता है आपका, गुफा होता है। यहाँ पे कोव है, सी ओ वी ई, और कोव का मतलब होता है a curved part of a coast that partly surround an area of water, यानी कि किसी तट का कर्व एरिया जो पानी से लगा हुआ है उसको बोलते हैं कोव, खाड़ी बोलते हैं हिंदी में। साइनो होगा, बे होगा, इनलेट होगा, इंडेनेशन होगा, फजोर्ड होगा, एनक्रोज होगा, गल्फ होगा। ध्यान रखेंगे इसमें नए नए वर्ड आए हुए तो वो ध्यान रखेंगे। मेनली क्या है, कोव का मतलब खाड़ी हो गया, छोटी खाड़ी। इसके बाद क्रेट है, क्रेट है और क्रेटर है। तो हम पहले देखेंगे क्रेट, थर्टी सिक्स वाले में पहले क्रेट देखेंगे। क्रेट का मतलब होता है large box in which goods are carried और स्टोर्ड, यानी बड़ा बक्सा जिसमें वस्तुओं को रखते हैं, सामान को रखते हैं, वो क्या कहलाता है, क्रेट कहलाता है।
इसी से तो हम लोग आगे मिलता जुलता वर्ड क्रेटर लगता है, लेकिन है नहीं। क्रेटर का अलग अर्थ है और क्रेटर मतलब होता है गड्ढा। The round hole at the top of volcano और hole in the ground similar to this, यानी कि वोल्केनो में जो ऊपर वाला जो गड्ढा होता है उसको क्रेटर बोलते हैं ना, उसी जैसे अगर ज़मीन पे भी गड्ढा हो तो उसको भी क्या बोलेंगे, क्रेटर बोलेंगे। जैसे हम लोग बोलते हैं क्या चंद्रमा पे जो गड्ढे हैं उसको क्या बोलते हैं, क्रेटर बोलते हैं। तो ये क्रेटर हो गया। और क्रेटर का साइनो देखेंगे तो हेलो देखेंगे और काल्डेरा देखेंगे, हेलो और काल्डेरा देखेंगे। अच्छा वर्ड है, ध्यान रखेंगे काल्डेरा को। अगला वर्ड है होलो। होलो, होलो का मतलब होता है to shout in order to attract attention. Halo से ही बना हुआ वर्ड है होलो। होलो का मतलब होता है तेज आवाज़ करना ताकि कोई सुने। अब इसका बाद है एविएशन। एविएशन का मतलब होता है the activity of flying aircraft और of designing, producing and keeping them in good condition, यानी विमानन, यानी उड़ान से, विमान से रिलेटिंग, रिलेटिंग टू एयरक्राफ्ट जो वर्ड है वो क्या है, एविएशन, ठीक है। इसको फोर्टी में था रियूफुल। रियूफुल का मतलब होता है एक्सप्रेसिंग सैडनेस और रिग्रेट, यानी उदासी, संतापी, पश्चातापी, तो उसको क्या बोलेंगे, रियूफुल बोलेंगे, यानी उदास या विषाद में। साइन होगा, सॉरोफुल होगा, रिग्रेटफुल होगा, एपोलोजेटिक होगा, एपोलोजेटिक होगा और रिमोर्सफुल होगा, सीपिश होगा। सबका मतलब क्या, उदास या विषाद में, रियूफुल। चलिए अगला कंफ्यूजिंग पेयर आपका है फ्रेग्रेंट है और फ्लैग्रेंट है। तो पहले हम चर्चा करेंगे फ्रेग्रेंट का। फ्रेग्रेंट का मतलब होता है सुगंधित, हैविंग अ प्लीजेंट स्मेल, तो ये हो गया फ्रेग्रेंट। साइनो क्या है, परफ्यूम्ड है, एरोमेटिक है, रेडोलेंट है और सेंटेड है, ठीक है। अब देखिए रेडो, रेडोलेंट जैसा ही एक वर्ड होता है redo, rodent, R O D E N T, जो चूहे होते हैं, आ, खरगोश होते हैं, ऐसे को क्या बोलते हैं, रोडेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये आ, उसको भी ध्यान रखेंगे। बट यहाँ पे आपका वर्ड है रेडोलेंट, और रेडोलेंट का जो साइनो है वो क्या है, फ्रेग्रेंट का साइनो है, मतलब होता है सुगंधित, ठीक है। अब अगर अगला वर्ड देखते हैं फ्रेग्रेंट से मिलता जुलता फ्लैग्रेंट, और फ्लैग्रेंट का मतलब होता है कोई, ये जो वर्ड है फ्लैग्रेंट वो किसी के एक्शन या किसी सिचुएशन या किसी पर्सन के लिए यूज होता है फ्लैग्रेंट। देखिए क्या है, shocking because of being so obvious, यानी कि एकदम खुल्लम खुला होने के वजह से क्या वो शॉकिंग है, तो उसको क्या बोलते हैं, फ्लैग्रेंट बोलते हैं। साइनो क्या होगा, ब्लैटेंट होगा, एविडेंट होगा और ग्लेयरिंग होगा। हिंदी देखिए अर्थ क्या लिखा है, खुल्लम खुल्ला। अब शासन से संबंधित कुछ वर्ड है, प्लूटोक्रेसी है, प्लूटोक्रेसी का मतलब होता है धनिक लोगों का शासन। मोनार्की है राजा या रानी का शासन। ओलिगार्की है अल्पतंत्र। एरिस्टोक्रेसी है कुलीन तंत्र, कुली तंत्र नहीं कुलीन, कुलीन नोबेल, नोबेल लोगों का शासन क्या कहलाता है, एरिस्टोक्रेसी बोलते हैं। और 47 में है डाउन टू अर्थ, यानी कि प्रैक्टिकल एंड डायरेक्ट, यानी वो व्यक्ति जो जमीन से जुड़ा हो उसको क्या बोलते हैं, डाउन टू अर्थ। उसके लिए एक और वर्ड होता है salt of earth, salt of earth मतलब ईमानदार व्यक्ति होता है, ठीक है।
तो इतने वर्ड थे आज वाले में। कमेंट करके आप लोग बताइएगा एपोसल और एपोस्टेट का मतलब क्या था, एपोसल और एपोस्टेट दोनों में क्या अंतर था, वो कमेंट करके बताएंगे सारे लोग, ठीक है। आ, पूरा वीडियो देखिएगा और लोगों तक शेयर कीजिएगा, सारे वर्ड ढंग से करेंगे। और एक चीज़ और, आ, ये पता लग रहा था कि कई लोग क्या करते हैं कि वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और वर्ड को सीधा लिख लेते हैं, तो ऐसे करने से कोई फ़ायदा नहीं यार। आप देखिए ना, बहुत सारे बुक है, बुक उठा कर पढ़ लीजिए। करना है वीडियो तो सिंसियरली कीजिए और सही ढंग से कीजिए, क्योंकि आज करने की आपको ज़रूरत इसी वजह से पड़ रही है क्योंकि आज तक आपने नहीं किया। यदि आप चाहते हैं कि भविष्य में आपको फिर ऐसे ही करना, करते रहना पड़े तो फिर करते रहिए। इसलिए जो भी कमियां आज तक रही है उसको सही ढंग से सुधार करें, जो आपको बोला जा रहा है वैसे करें। क्योंकि ये सारे वर्ड, मैं ऐसा नहीं है कि कहीं से आलतू फालतू वर्ड उठा लिया हूँ, ये सारे वर्ड आपके पेपर में पूछे गए हैं। अरे तभी तो मुझ, मुझे याद है, मैं थोड़ी ज्ञान हूँ कि या डिक्शनरी का ज्ञाता हूँ, मुझे भी वो ही वर्ड याद है जो कभी ना कभी पूछे गए हैं, और उन्हीं वर्डों से जो कन्फ्यूज़न उत्पन्न होता है उनको साथ में करवा रहा हूँ, ठीक है। सो सो सिंसियरली मेहनत कीजिए। और टेलीग्राम वाले जो स्पीड पाठशाला का चैनल है वहाँ पे सी एच एस एल और सी जी एल से रिलेटेड पच्चीस क्वेश्चन का जिस तरह से आपको पेपर में पूछे जाते हैं उसी तरह के जीके के क्विज लगवाए जा रहे हैं, तो भाग लीजिए एकदम हूबहू। जैसे सात आठ क्वेश्चन आपको करंट के मिलेंगे, हिस्ट्री से क्वेश्चन मिलेंगे, साइंस से क्वेश्चन मिलेंगे, ज्योग्राफी से क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब हूबहू पैटर्न वही जो आपको पेपर में देखने को मिलेगा यहाँ भी मिलेगा। हो न हो आपको वो हूबहू क्वेश्चन जो करवाया जा रहा है उससे हूबहू वहाँ पे सेट में भी मिले, तो एग्जाम में से जाने से पहले यहाँ पे कर ले। और वो मेरा ये क्वेश्चन करवाने का ये ध्येय है कि जिस टॉपिक से क्वेश्चन मैं बनाया हूँ, जैसे मान लिया कि मैं आ, एक वर्ड बनाया अनुसूची से, तो आपका दायित्व बनता है कि आप अनुसूची वाले का एक क्वेश्चन के चक्कर में पूरा जाको क्या कर लें, रिवाइज कर लें। तो मैं उसी तरीके से क्वेश्चन बना रहा हूँ कि यहाँ पे पढ़ें और फिर उससे आपका एक टॉपिक पूरा रिवीजन हो जाए। मुगल काल से दो क्वेश्चन डाला तो आपका जिम्मेवारी बनता है कि आप क्या करें, मुगल काल को पूरा रिवाइज कर लें। अगर गवर्नर जनरल से क्वेश्चन डाला जा रहा है तो आप क्या करें, गवर्नर जनरल को रिवीजन कर लें, क्योंकि जो लोग ग्रुप से जुड़े हुए हैं उनका तो अभी तक लूसेंट ढंग से कंप्लीट हो गया होगा, तो उन्हें रिवाइज करने में भी बाहर नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। और ऐसे भी आ, हो जाएगा, ठीक है। तो जो लोग नहीं जुड़े हैं स्पीड पाठशाला से, टेलीग्राम पे सर्च कीजिए, जाके देखिए, वहाँ पे मिलेगा और वह अटेम्प्ट लीजिए। और कई लोग तो पहले से जुड़े थे लेकिन पार्टिसिपेट ना कर रहे थे, तो वहाँ से उन लोग को निकाल दिया गया होगा, तो उन्हें जुड़ने में असुविधा हो रहा होगा, तो दिक्कत है तो वो मैसेज कर लें। लेकिन ये है कि अगर करना है तभी जुड़े, नहीं तो फिर से वहाँ से क्या किया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अन्य लोगों को भी शेयर कीजिए, अन्य लोगों को भी बताएं।
आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।